तो हेलो दोस्तों, आज की इस video me आपको बताऊंगा कि mobile की स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे की जाती है, ठीक है। अगर आप YouTube पे video बनाना चाहते हो या आपको और भी कोई काम है तो उसके लिए आप इस mobile की screen record करना चाहते हो तो वो कैसे करते हैं, ये सब मैं इस video में बताने वाला हूँ। कौन सा ऐप डाउनलोड करते हैं और ऐप को डाउनलोड करने के बाद उसमें क्या क्या सेटिंग फिक्स करते हैं इसमें। और मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको रुपए बिल्कुल नहीं लगते, ठीक है। आपको कुछ भी परचेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐप बिल्कुल मुफ्त है और इससे बिना वाटर मार्क के आपकी mobile की screen record हो जाती है। ये आपको play store पर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए आज की video शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना होगा du screen recorder, ठीक है। तो चलिए इसको सर्च करते हैं।
तो दोस्तों सर्च करने के बाद आप देख सकते हो आपको कुछ ऐप्स दिखेंगे। ये सभी play store के ऐप्स हैं। ये ऐप्स एक भी ऐसे ऐप्स नहीं हैं जो आपको बिना वाटर मार्क के स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करके दें, ठीक है। यानी कि इन ऐप्स में से आप अगर किसी से भी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करते हो तो ये साथ में वाटर मार्क ज़रूर लगाते हैं, ठीक है। ये ओरिजिनल du screen recorder नहीं है, ये सभी फेक्स ऐप्स हैं। तो ओरिजिनल के लिए हमको क्या करना है, नीचे जो वेबसाइट है उसमें से इसको डाउनलोड करना है, ठीक है। यहाँ पर ये वेबसाइट आपको दिख रही है, नीचे स्क्रॉल करोगे तो और भी बहुत सारी वेबसाइट है, आप किसी भी वेबसाइट से du screen recorder को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम इस वेबसाइट पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर लिखा हुआ है लेटेस्ट वर्जन। तो चलिए हम लेटेस्ट वर्जन पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं du screen recorder का ये लेटेस्ट वर्जन आ चुका है। चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है डी यू अगेन, तो यहाँ पर ये इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है, इंस्टॉल कर रखा है इसलिए। तो चलिए इसको दोबारा डाउनलोड कर लेता हूँ मैं। दोस्तों जैसे ही अब इसको डाउनलोड करता हूँ तो डाउनलोड हो रहा है। दोस्तों यहाँ पर वाटर मार्क इसलिए आ रहा है क्योंकि हम इसी की वेबसाइट पर हैं, ठीक है। और चूँकि ये दोबारा डाउनलोड हो रहा है इसलिए हमको इसमें सेटिंग भी फिक्स करना पड़ता है। वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या सेटिंग है, उससे आपका वाटर मार्क हट जाएगा, ठीक है। और ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब चलिए अब इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। दोस्तों ये इंस्टॉल हो चुका है। चलिए अब इसमें मैं सेटिंग करके बताता हूँ इसमें क्या करते हैं जिससे कि वाटर मार्क हट आए। दोस्तों आप यहाँ से video भी एडिट कर सकते हो, ठीक है। आपकी जो video है उनको आप एडिट करना चाहते हो तो उसको आप एडिट कर सकते हो। मैं दोस्तों जो पावर डायरेक्टर से video बनाता हूँ उसको मैं इसी से एडिट करके उसके वाटर मार्क को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, जैसा कि आप सब देख रहे हो यहाँ। और चलिए दोस्तों सेटिंग पर क्लिक करते हैं, इसको नीचे स्क्रॉल कीजिए, नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पर आप दोस्तों एक ऑप्शन दिख रहा है आपका वाटर मार्क इनेबल का, ठीक है। तो चलिए हम इसको डिसेबल कर देते हैं, ठीक है, वाटर मार्क को। जी यहाँ पर ये इनेबल है, इसको हम डिसेबल कर देते हैं। तो दोस्तों देखा, मैंने ये डिसेबल कर दिया तो हमारा वाटर मार्क हट गया, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप भी ज़रूर सीख गए होंगे कि मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे की जाती है, ठीक है। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की वीडियो मैं आप तक पहुंचाता रहूं, ठीक है। मेरे चैनल पर जाकर और भी आप वीडियो देख सकते हो, मैंने बहुत ही हेल्पफुल वीडियो बनाई है, ठीक है।